आज हम आपकी खिद्मत में किताब पेश करें हैं लावा मसलने मर्जुलहक एली अवास कमेंड यह किताब आपके लिए बुक्षेर पाक्स्तान की जानफ से पेश की जा रही है मजीद मारूमात के लिए हमारे नंबरों पर राप्ता कीज़ें 030029196000 मौहमाद अंजर लतीव या पे 03455234518 मौहमाद शपीत तो आई सुनते हैं पार्ट नंबर 20 तुम्हारा ये दोस चीज़ें उडा लेने में उस्तार्ध है तेसी का लेज़ा ऐसा तर्ट था कि अगर कोई दूसरा होता तो इसे थपर रसीद कर देता मेरे खुदा गुस्से में तो ये और भी यसीन मालूम होती है जीज ने दिल में कहा घंता बोला नहीं भई इन हेलोईन की सक्थ पाज़त की जा रही है चुनाचा हम इने उडान के दौरान उडाएंगे दाकाइदा हाई जेक करेंगे तेसी हैरत से घंते की सुरस तकने लगी तुम होश में तो हो खंते यानि हीरे इस सक्थ ओडाएंगे जब हवाई चाहाज परवास कर रहा होगा और फिर हवाई चाहाज भी मसाफिर का ना होगा बल्किस माल समाल जानी वाला होगा सब कुछ जाने वाला होगा बिल्कुल हमें एक ऐसे इस इंसान की ज़र्यत है जो इतना छोटा सा हो जाबे में यानि लकडी के बकसे में छुप जाए जब हवाई चाहाज फिर हम होगा तो ये इंसान लकडी के बकसे में से बाहर आ जाएगा वो जब पे खोलेगा जिसमें ये डीब ब्रेस के हीरे होंगे इसमें हिरुन्च का पैकेट निकाल कर इस जगा दूसरा पैकेट रग देगा जो पहले से ही तयार कर दिया जाएगा और फिर वापस अपने क्यारिक में छुप जाएगा और मैं इतनी छोती हूँ कि इस क्यारिक में समा जाओंगी घंते ने कहा तुम इससे भी ज्यादा कुछ हूँ ट्रेसी शुक्रिया लेकिन नहदी तो सुनू कि मैं क्या हूँ तुम होश्यार और निडर हो और ये काम तुम ही कर सकती हो तेसी चल सांतियों तक खामोश रही तद्बीर तो मुझे पसंद आई लेकिन इस आदिन की साथ काम करेने की तज्वीश पसंद ना आई गंटा ये शक्स अवल दर्जे का बदमाश है बदमाश तो हम सब ही है जाने मंद जीश ने मुस्करा कर कहा इस काम के लिए घंटर हमें दस लाक डॉलर दे रहा है तेसी ने शौक कर घंटे की तरफ देखा दस लाक घंटा निशा हिला कर कहा हां पांच-पांच लाक दोनों को हम काम्याब जरूर होंगे जीश ने कहा इसलिए कि एपोज पर समान लादीने की गोदी में एक आदमी मूरी जान पहँचाना है वो हमारी मदद करेगा इस तब हरुसा किया जा सकता है जैसा कि तुम पर किया जा सकता है तेसी ने दाख पिसकर खुदाफर जंटे और वो कमरे में से चली गई मैडरेट वाले मौमले की वज़र से तेसी तुम से हाकितत में खापा है नठाय ने जीश से कहा चनाचा मैं समझता हूँ कि ये काम ना करेगी तो ये तुम्हारी समझ का फेर है घंजर यानि तेसी के मिज़ाच से मैं वाकिफ हूँ वो अपने आपको रोक ना सकेती हूँ हवाई चाहाद में चल्हाने से पहले ज़ाबे धबे और कैरेट वगरा सेल यानि किया जाके कहते हैं हां सर्वा महर कर देल जाते हैं रामून वाबून इन्हें के बता रहा था ये रामून वाबून एक नौजमान प्रॉंसी था लेकिन इसका चेरा ब प्रॉंस के कार्गों हवाई जहादों में माल समान चरहाने के जिमदार हूँ था यानि जिस्ट्र था और उन दोनों के इन लोगों के मन्सूबे की काम्याबी के कुण्जी यही सा शक्स था वाबून तेसी जीव और घंतर इस कष्टी में जो दर्याए रसीन निस्याह को सेर कराते थी जंगले की करीब वाही में इस पर बैठे हुए थे कष्टी का नाम था बातियो मोशे अगर केरिट और टोकरे वगएरा सेल कर दिये जाते हैं केसे ने पूछा तो फिर मैं इस दाकरे कैसे होंगी हम आपने वक्त में माल शरहानी के लिए वाबून ने कहा कमकी वो केरिट इस्तिमाल करती है चुछिए हमारी इस्तलाह में चुछिए होते हैं यानि संदूक से होते हैं जिनका एक पेलूग क्रम्च से बंग किया जाता है और ये क्रम्च भी कीलों से जड़ा हुआ नहीं होता मैंके इन पर रश्पे बार दिये जाता हैं सरामतियों अरपासत के गर्श्पे बेहत कीम्ती माल मसलां हीरे रगरा आख से पहले उतारी जाते हैं इसका बंदुबस मैं कर दूँगा और वो तोकडी जिसमें आपको होंगी हिरोईनों के नरम कर दे कि बिल्कोई करी भी रखा जाएगा इसके बात आपको सिर्फ यह करना है जब हवाई जहाज परवास कर रहा हो तो आप रहसे काट कर मच खोल दे हीरे निकाल लें इनकी जगा जूते हीरों का पैकेट चाग दें समझ गई फिर क्या ये कि आप हीरे लेकर वापस अपने क्यारिश में घुस कर इसे बंद कर दें चलो काम हो गया घंता ने जाफा करते हुए सर हिला कर कहा हवाई जहाज में जब स्ट्रडम के हवाई अड़े पर उत्रेगा तु संतरी हिरों नो के वो बॉक्स जो तुम से असर की जगा रख दिया जाएगा हीरे तरासने वालों का पास ले जाएंगे और जब तक इन लोगों को पता चले कि हीरे नकनी हैं तब तक तक तो हम ता तुम्हारे लिए एक हवाई जहाज पर इंतिजाम कर देंगे जो तुम्हें मुश्ट से बाहर ले जा रहा होगा यकीन करो बेहद असान काम है गोई गर्वाई ना होगी तद्वीर काम्याब हो सकती है इसने सूचा बसर जीफ इसमें शरीक ना हो जीफ के लिए इसके दिल में ऐसे मुतजाच जस्पात मौज़न थे कि इसे अपने आप पर कुसा भी आ रहा था जीफ में एसके साफ जो कुछ किया था वो इसे चूमें सा दिखानी की गर्ष से नहीं बल possess इस के तेसी के जंजलाहच से महभूज होनी की गर्ष से किया था इसे पेशे से गड़दारी की थी इसे धुका दिया था इसे भी वकूफ बनाया था और अब वो मन मन ही इसे पर हस रहा था वो तीनों इस पर नज़े जमा इसके जवाब के मुंतजर थे कस्थी आप पॉइंट नूप के नीचे से गुज़र रही थी जो पैरिक का सबसे बड़ा पुल था लेकिन फ्रांसी इसे नया पुल केंटे थी दूसरे करा किनारे पर एक रहका और एक रहकी दूसरे को प्लार कर रही थे और तेसी लग़ी के बश्रे पर रोहानी मसर्ण देख रही थी बिवकूफ है वो जैसी इसमें इस लग़ी के मुटालिक तैसला सादर किया और फिर वो खोल में एक आखरी तैसला कर चुकी थी इस जीज़ के आँखों में आखे दाय कर कहा अच्छी बात है मैं करूंगी ये काम और इसमें लेखा कि मीज के आफ़ पास सुज़ा का तनाव दफ़तन कम हो गया बहुत वहत वहत कम है वाबून ने अपनी मुटा बिक्री की बक्री की आँखे पेशी की तरफ घुमा कर कहा मेरे तैसलाई एजिंट के वहां काम करता है और वो हमें अपना दो कैरेट जिसमें माधन मौजील आप होंगी अपने गुडाम में रखने देंगी और वहीं से वो कैरेट लाया जाएगा आप पर जशी के दौर एक तो नहीं पढ़ते मासा मौजील तो मेरी सिकर बच करो वहां तो यह सफर कितना तरील होगा आपको कुछ शर्ण मिनट तो गुडाम में गुजारने होंगी और फिर स्रड़म तक एक घंटे का सफर है बस और यह कैरेट कितना बड़ा होगा इतना बड़ा कि हम इसमें आप परसानी सिभेड सकेंगी इसमें दूसे चीज़े भी होंगी आपको च्पानी के लिए यह एत्याथी तद्बीश जरूरी है कोई गर्बर ना होगी घंटाने से यकीन दिलाया और अब एत्याथी तद्बीश जरूरी है गोया पता नहीं कर हो जाए तेशी के रगोरेशे में थंडा सरियत करने लगी थी इन चीज़ों के प्रिशत है मेरे पास जिन की तुम्हें जरूरत होगी घीष ने तेशी को बताया और इन चीज़ों की प्रिशत है मेरे पास जिन की तुम्हें जरूरत होगी जीफ ने देशी को बताया कि इंतिजाम मैंने तहले से कर लिया है खराम कर जाना तो इसे सौ फीसद यकीन था कि इस काम के लिए तयार हो जाएंगी देशी दिल ही दिल में जंजला रही थी वाबून तुम्हारे पासपोर्ट पर बर आंदोरफ्ट की मुनासिब मेरे लगवाए लेगा ताकि तुम्हें हैंडिंग के रवांगी में किसी मुश्किल का कामना ना करना हो आखरी तब बेर हम करसभा करेंगी वाबून ने कहा इस वक्त मेरा काम पर पहुँचना जरूरी है और वो चला गया जीव ने इस खुशी में क्यों नराग का खाना स्टाथ ही खाया जाए मैं तो माफी चाती हूँ चाता हूं गंतर ने कहा क्योंकि मैं पहले ही किसी और को वक्त दे चुका हूँ जीव टेशी की तरफ घूंग गया तो भे तुम ही जी नहीं शुक्रिया मैं बहुत ठख गई हूँ ये जीव से अलग और दू रहने का बहाना था लेकिन टेशी नहीं अलपास कहे तो इस एहसास हुआ कि रहाकिकत में भी हद ठख गई थी ये शायद इसकाम का बोच्टार जिसके मतालिख वो कोई फैसला ना करताई थी अब वो फैसला कर्श की थी तो यक यक बोच हज गया इसके असास दीने पड़ गए थी और वो निधास से हो गई थी ये काम मिलताने के बाद वो दिल में बोली में बेहद तवीर अराम करने के लिए वापिस लंडन जाने वाली है इसकी कम कब्सों पर की जई धरकने लगी सच मच मझे अराम के सब ज़रूरत है एक छोटा फ़ा तोफा लाया हूं तुमारे लिए जीव ने कहा अपर इसने कुप्शूरत कागस में नफासत से लिपता हुआ और रिश्मी फीपे से बंदा हुआ एक बाक्स टेसी को दिया बाक्स में एक बीरहच उंड़ा और कीमती रिश्मी इसपास था जिसकर टेसी के नाम के पहले खुरुस करे हुए थे यानि पी डबली टेसी वो बोली और थे सब कुछे से दिल में कहा क्यों नहों ये तो सब कुछ खरीद सकता है मेरे ही पांच लाख में से इसने इसकाफ खरीदा है तो वो रात के खाने के मतालिक अपना इरादा ना बढ़लोगी जीस ने पुर उमीद होकर पूछा बिलकुल नहीं पैरिस के टेसी प्लाजा एटले के बिंक हट को शुरुड करने में मुकीन थी जो गार्डन रेस्ट्रूंट के रुप था इस उटिल में चोटा सा रेस्ट्रूंट था जहां हलकी हलकी सुरूंगे प्यानों बजाता कटा था इस राम तेशी इस कदर ठाकी हुई थी कि रेस्टूरिंग के लिए लिबास का पीश करनी की भी इसमें साथ ना थी शिनाचा होजी के कैफे रिल्यास पे चली गई और सूप का ओर्डर दिया लेकिन वो सूप भी पूरा ना फीश सकी शिनाचा काब धकेर कर उस खड़ी हुई और डिले डिले कदमों से अपने कम्ले की तरफ चली गई और कैसे के इंतिहाई सेरे पर बैठी हुए दान्याल कॉपर ने वक्त नोच कई लिया दान्याल कॉपर एक मुश्किन में फ़स गया था पैरेस वापिस आते ही इसने इंस्पेक्टेर तरगियान से मुलकात की थी और इस दफ़ा इंटरपोल का सुलूप दान्याल कॉपर से सक्थ रूखा और यह मुखलब खाना था अभी अभी कमांडेंट रोमिरो की गुस्ते भरी आवास में इस हर बधी बच अमरीकन कॉपर की शिकायद सुनता रहा था वो फोन रखकर अभी किसी और तरफ मुतवज्चा हुआ ही ना था कि कॉपर ने इसे निंग निंग आ गया यह डामियाल कॉपर उलू का पच्छा है रोमिरो फोन पर फट पड़ा था जैसे ही इस औरत तेसी जिंशी के ताकुप में मैंने इतने भीतरी आदमी रुपिया और वख जाया किया है लेकिन वो एक बेज़र स्याह से ज़्यादा कुछ सबूत ना हुई जैसा कि मैंने कहा था रोमिरो से बात शीट के बाद इंस्पेक्टर तर्यान इस नतीशे पर पहुंच रहा कि दाम्याल कॉपर का अंदाजा गलब था और टेसी पर इसे बेबुन्याक शक्त था इस औरत के छिलाफ ज़रा बराबर भी कोई सबूत किसी के पास ना था चिनाश्या जब दाम्याल कॉपर इंस्पेक्टर तर्यान से मिलनी गया तो वो पहले ही भरा बर्था था टेसी हैं इसी परेस में हैं दाम्याल कॉपर ने कहा हूँ और मैं चाता हूँ कि इसकी 24 घंते निगरानी की जाए और इंस्पेक्टर ने जवाब किया देखिए जब तक आप मुझे इस बाद का ठोस तबूत नहीं देते ये औरत कोई दबदशन करने जा रही है तक तक मैं कुछ नहीं कर सकता कॉपर ने अपनी शूला बास आँखें इस्पेक्टर पर गाजी और बेधरत कह दिया तुम्हारा दर्जे के घरे हो और दूसरे ही लम्हें इस्पेक्टर की आज़ी कॉपर को बाकाइदा उचाकर बाहर ठेच चुके थे चिलाते हैं इस वक्त से दानियान कॉपर ने तनहा ट्रेसी की नगरानी शुरू कर दी थी वो हर जगा ट्रेसी का ताकुप करता रहा था हूटनों में, दुकानों में और पैरिस के बजारों में और सड़कों पर वो जहां थी जाती और किसी भी बख जाती कॉपर साय की तखा इसके पीछे लगा रहता और इस ताकुप में ना तो सोता ना खाता पीता दानियान कॉपर इस और इस और शुक्सक खाने को तयार ना था इसका काम इस वक्त तक पूरा ना हुआ जब तक के तेसी जिंसी का सलाखों के पीछे दखें नहीं देता यब इसकी ठगन दूनसी हो गई थी यब इसकी जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद था इस राख इसी बिस्तर में लेती दूसरे दिन की महल के पह हर पहलू पह गौर कर रही थी इसकी सब पे सब दर था कासिस के सर में दर ना होता इस्प्रियंट को वो लेट चल चुकी थी लेकिन कोई अपाका ना हुआ था बर्कि वो पहले से भी ज़्यादा धरखने लगा था इसे पसीना छूट रहा था और कमड़ा नकाबल बद्दास हर तक गरभ मालूम हो रहा था कर तो ये काम खतम हो जाएगा सुच्जा लैंड हाँ नहीं चली जाओंगी मैं वहां के फरहत बक्स पहाड़ों पर सुच्जा लैंड के पहाड़ों पर तो खासी थंड़क होगी अराम करूंगी वहां जाकर अजाद और बे से कर इसने सुच्जा पांच बचे का अलारम लगाया था और जब घंटी बजी तो वह बंडी खानी की अपनी कोट्री में थी और बूरी आहसी पतलून खींच रही थी हाराम जादियों उठो कब्रे पहनने का बक्स आ गया चलो उठो पॉरान और पॉरी दोरों की सारी घंटियां बढ़ने लगे जैसे की आँख खुल गई इसके सीने में सब घुटन और तकलीश सी थी वो बेवक्त तमाम गुस्ल खाने में पहुँची आएने में देखा तो चेरा कुछ सूजा हुआ सा मालूम होता और तम तमाता हुआ सा था नहीं इसने बहुत काम है इसने सुचा आज मुझे बेमार नहीं होना है वो आहिस्ता आहिस्ता कपड़े पहनने लगी वो अपने सब में धरकते दर्ट की तरफ दिहान ना देन की कोशिश कर रही थी इसने बड़ी और घेरी ती मौक वाली पतलूंट रबर सोल जूती और चिपती बोल तूती तोपी पहन दी इसका दिल पूरी तहां से ठरक रहा था लेकिन मुझानती ना थी कि ऐसा काम की संसमी की वज़़ से थाया तबियत की बढ़मस्टी की वज़़़ए इसे चपकर आ रही थे हुस्तक्स नफाकत नपाहट नसूस कर रही थी हर खुश रहा था इसके काटे से पढ़ गए थे इसकी मेंज़ पर रखे हुए इसका स्काफ पर पड़ी जो चीज़ में से जिया था जिसी ने स्काफ उठाकर गले में बांग दिया इसके बाद वापने कमने से निकली और नीचे लॉबी में आई मगर सामने ज़दर दर्वासे की तरफ जाने के बज़ाई वो पिछवाड़े दर्वासे से हुट्ल के बाहर निकल गई कौपर जिस अज़दर दर्वासे पर इसके लिए निगहा रखे था इसे जाते देश ना सका लेकिन जैसे ही ट्रेसी होट के बाहर सड़ख पर निकली कौपर की छुटी हिस्स में इसे बेदार कर दिया वो बहार निकला और सड़ख पर दोनों तरफ ने घार दराई मगर ट्रेसी का कहीं पता ना था इदार ट्रेसी पिछे बाली सड़ख पर इसके लिए मुंतजर खड़ी कार में सवार होकर चल दी आदे संटे बहुत तारिसकार एक ठक्के के साथ कुदाम के सामने रुख गई जिसके माथे पर बरुसारे आइट हासाई का तक्ता लगा हुआ था तेसी को याद आया कि हिसी रामून वाबून का भाई काम करता था तेसी कार से बाहर आई तो उधेर उमर का आदमी एक दे हथ फुटीला आदमी कहीं से निकल कर इसकी सामने आ गया मेरे पीछे आओ वो बोला जल्गी करो भई तेसी बेजान और करक्ती टांगों से चलती हुई गुदांद के पिछवाड़े पहुँची जहां पीछे साथ कैरेट रखे हुए थे ज्यादा तर कैरेट बंद और सर्बा महर किये जा चुके थे और एपोज पर ले जाने के लिए तायार थे एक कैरेट ऐसा था जिसे वाबून ने नर्म गर्दा किया था इस चुबी कैरेट का एक पहलू क्रम्च था ये कैरेट निफ्स के करीब मुक्तलिफ किसम के फ़नीचर से उब्रा हुआ था गुज जाउस में वाबून के उध्यर उमर के भाई में कहा जल्दी करो ना हमारे पास ज्यादा वक्त नहीं है जैसी पर गशी सितारी होने लगी थी इसने इस चुबी संदूग की तरफ देखा तो वो से भी हड़ भ्यानत मालूम हुआ नहीं मैं इसमें नहीं बैट सकती इसमें सुचा इसमें तो मैं मर जाउंगी और अब वक्त था कि वो कदम पीछे हता लेती यह मकाना मौमना यहीं कटम कर देती नहीं नहीं मज़े कुछ नहीं हुआ देखे बरबराई में अथी हुँ जरा देल में ये काम खत्मी हो जाएगा एक आठ घंटे की तो बात है और थे वो अपने मज़े से सुच्चर लैंड की तरफ जा रही होगी उद्वेर उमर के आठमी ने एक दो धारी चाकू रसे का एक पर्ष लाइट और एक फोता सा जेवर बॉक्स जिस पर सुच पत्पीतिया भंदा हुआ था तेसी को दिया ये जेवर बॉक्स का डबली कैसित है आप ये बॉक्स सीरों के असल बॉक्स निकाल कर इस जगा रब देंगी किसी ने एक घहरा सांथ लिया कैरिक में डाकिन हुई और बैड गई गई चंड सेकेंड बाद ही कैरिक के खुले हुई से फिर पर क्रंच का एक बड़ा सा तुक्राद डाल दिया गया और अब वो क्रंच पर असलों के बांदे गह जाने की आवाजे सुन रही थी के क्रंच खुल ना जाए वो धेर उमर का वो आड़नी अब बोला तो अंदर बैठी खुई टेसी की आवाज सुन रही थी जैसे वो बेनुस दूर बोल जहा हो लेको भई अब बोलना जंबिश करना और सिगरेट पीना सब बन बॉक्स के पहलो में मैंने चंस राग बना दिये हैं ताके तुम्हे सांस लेने में कोई तक्रीफ ना हो देखो सांस लेना मत भूलना वो अपने इस रतीफर पर खुद ही हसा और त्रेसी ने इसके पैरुक की चाप सुनी जो दूर जा रही थी अब मर्दम होकर गायब हो गई और अब त्रेसी अंडर में अंधिरे में अकेली थी करिक टंग और बन बन सा था और ज्यादा तर जगा कमरा इत्राम की इस कुशियों ने घे रखी थी जो इसमें ठोज दी गई थी जिसकी के बत्रेसी के बत्र में आख लगी खुई थी इसकी खाज जग रही थी और सांस नेने में सब तक्रीफ हो रही थी किसी किसम का जरीला गुखार हो गया है मुझे इसने सूचा लेकिन नहीं होने दो मुझे एक काम करना है अपनी बिवारी पर से धिहान हटा दो फिर इधर उधर की बात्र सोचने लगी और शायर सोचते सोचते ओंग गई थी क्योंकि इस जट का महसूस कर चेश की आँख खुल गई केरिट इस जट के किस्ताथ उपर उठा लिया गया था और तेसी इसे हवा में जूनते महसूस कर रही थी चिनातेस ने दोनों हाथों से केरिट के पहलू पकड़ी और फिर केरिट किसी सक्ती चीश पर तिक गया जब का देवासा बन होने की आवास सुनाई थी दूसरे ही नम्हा इंजन बैदार होने गुदाने लगा और इस सेकेंड बार तरफ जब भागार जा रहा था केरिट में घर्टी बन कर बैटी हुए ट्रेटी एर पोस की तरफ जा रही थी और अब 1747 एर फ्रंक्स के जनाती माल ले जाने वाल ज़ास में सामाल जाड़ा जा रहा था इसके नाख उपर उठी हुई थी और नीची इसके पेट के सारे ही रास्ते खुले हुए थे जिनके लीचे सामाल से लड़ी ट्रॉलिया रखी गई थी अटीज केरिट या नरम गड़े थे इन में से 28 मरकजी अश्य पुस और 10 हवाल जहास के नीचे अश्य यानि पेट में रखने जाने वाले थे हवाई जहास की चछट पर हवाई जहास के अंज्रून को गर्म रखने वाले थे एक नल्की इस से इस से तक यानि हवाई जहास की नाहा नाक से दम तक चली जा रही थी सामाल तक्रीबं नदा जा चुका था रामनून और वाबून ने अपनी खड़ी घरी में वक्त देखा और बुरा सामू बनाकर जेरे लग एक गाली बग दी चक अब तक ना पहुची थी दी बैरिश का समान इसके नरम गड़े में रखा जा शुका था वाबून ने इस कैरिश के एक तहलों पर सुक रंग पूद दिया था कि जिसी कोई से पचाने में कोई मुश्किन ना हो ये नरम ड़दा गड़ा लगाया गया चड़ाया गया इसके मकाँ पर रखा गया और हवाज जहास के परश के जिन्जीश सिब्बां कर इसमें ताला डाल दिया गया था इसे करीब से एक और पैरिक जखी जान की जगा थी और हमाल जहस के रवाना होने से पहले वो कैरिक यहां रखा जाने वाला था नीचे टीन और बॉक्स भी चड़ाए जाने के मुन्तजर थे क्या हुआ श्रक को? वाबून परिशान था कहा है वो औरत? इस नम्हें ट्रक आकर वाबून के सामने रुख गया दरसल रास्टे में ट्राफिक ज़्यादा थी और इस वज़ा से ट्रेसी वाली ट्रक को एरपोर्ट पहुँचके में ज़रा देल हो गई थी और वाबून ने खास अपनी निग्रानी में ट्रेसी वाला केरिक ट्रक से निकलवा कर हवाई जहाद पर लखबा दिया अब वो औरत जाने और इसका काम हवाई जहाद जमीं पर छोड़ कर हावा में बुलन हुआ तो वाबून ने दिल में कहा बेहत खौफनाद तुफान फट पड़ा था जहाद जूब रहा था और डोल रहा था एक खोब पैकर मौच आई और जहाद से टकराई जहाद जूबने लगा मैं डूब रही हूँ खुदाया मैं डूब रही हूँ पैसी ने सूचा नहीं मुझे निकलना है यहां से भरा निकलना है इतने अपने हाथ से लाए तो वो किसी चीज़ से टकरा गई जिलाइट बोट थी और इस बच्राओ कष्टी की दिवारों से इसके थाथ टकराए थे कष्टी का तरनाख खट तक से डोल रही थी चैसी ने उतने की कोशिश की दरम इसका सर्जमीज की तांग से टकरा गया सक चोट आई फिर लमा भर किने इसके दिमाख पर च्छाई हुई धुन छुट गई और तब चैसी को याद आया कि वो कहाँ थी इसके बाल और इसका च्रेरा पसीने में तर हो रहा था इसका सर्चक्रा रहा था और इसका सुलग रहा था कितनी देर तक वो खोश में नार आई रहा सुतनी की तयारी में था नहीं वो दिल में बोली सब ठीक है एक भयाना खौब है यह तो मैं कम्रे में हूँ अपने बिस्ता में सो रही हूँ तब यह ठीक नहीं डाक्टर को बलवा लूगी वो सांस ना ले सकती थी इसमें टेलफून तक पहुंचने के लिए उतने की कोशिश की लेकिन फौरण ही धह गई इसका पूरा जिसम सीनी की तरहां भोजर हो रहा था हवाई जहास विज़ा के मस्तरिक जूफ में जाकिर होकर हवा से टकर आया और इससे जबरदस हचका खाया कि इसमें टेशी को उठाकर कैरिक के पहले पर देल बारा और अब वो तकरीपन देश सुच सी परी सूचने लगी और कोशिश कर रही थी कि अब तक कितना वक्त है मेरे पास वो एक भयाने खुआप और खौफना दो जखी हकिकत के दर्मियान जूम रही थी हीरे हाँ हीरे इसे किसी ना किसी तहाँ हीरे हासी कर ली ने थी लेकिन पहले को हाँ पहले इस लुक्ती बॉक्स में से बाहर आना था इसे पत्लून में रखे हुए चापों को गिर्फ में लिया और फिर इसे पता चला कि इसे उठाना बहुत पश्किल था इसके लिए इसे बहुत जो लगाना पड़ा था हवा, हाँ, हवा नहीं है, इसमें सूचा हवा की जरूरत है इसे तेटोल का बैरुनी रस्तों में से एक रस्ता तलाश दिया और इसे फ्राकु से काच दिया और ये काचनी का अमल इसे बेहर तदील मालू हुआ, फ्रंप्स खुल गया इसके दूसर रस्ता काच दिया, फ्रंप्स और ज्यादा खुल गया और अब इतनी जगा हो चुकी थी कि वो केरिस में से निकल कर हवा जहाद के पेट में पहुँच सकती थी और वो खुली हवादाश रगा थी, जैरिट के बाहर हुआ हुआ, इतनी सथ थी कि जिए की हडियों का गोदा तक धटपतर आ रहा था इसका बंच कापने लगा और अवाल जहाद की हिच्कियों से तब्यत मतला ने लगी मुझे बरदास करना है इस पे सोचा फिर अपने आप से कहा जैसी सबर करो जरा देल का काम तो है, लेकिन इसका दिमाग चक्रा रहा था, इसे कुछ श्यार ना रहा था मैं क्या कर रही हूँ यहां क्या कर रही हूँ कुछ बेहत एहम काम याद आया नहीं क्या कर रही हूँ मैं हीरे हीरे इसकी नज़र धुन जा गई हर चीज कभी हर तक नज़र में आ जाती और तभी हर नज़र से बाहर होकर धुन ला जा दी थी मेरे खुदा ये काम मुझसे ना होगा दपतन हवाई जहास ने गोता खाया और कीसी संभल ना सकी खड़े कच से हवाई जहास के फर्ष कर गिरी फॉलादी फर्ष ने इसके हातों और हतेलियों पर खराशे डाल दी हवाई जहास संभल कर सीधा हो गया वो बड़वक्त अमाम उच्खर खड़ी हो गई हवाई जहास के इंजिन की गर्च के इसके कानों के जरिये दमाग में घुच रही थी इसके दमाग की गर्च अलग थी और गर्च के दोनों हवासे मिल कर पागर कर देने वाला शूर बन गई थी हीरे हीरे मुझे हासी कर लिनी चाहिए जल अर जल लेकिन अभी तो मुझे बॉक्स में तलास करना है जिसमें हीरे हैं क्या कहते हैं इस बॉक्स को हाँ मैं रब गदा और वो लर्खर आती तंगों से आगे भरी वो एक एक कैरिक के सामने अपरो बैट कर देख रही थी इसे इस कैरिक के तलास थी जिस पर सुख निशान बना हुआ था और तीसरे कैरिक पर सुख निशान था शुक्रिया है और आप वो इसकी सामने खरी याद करनी कि कुश कर रही कि इसी क्या करना था लेकिन इसे कुछ याद ना रहा था खुदा जाने क्या बात थी अगर मैं लेट जाओं जरा अराम कर लूँ चन मिंटों सिर्फ चन मिंटों की नीन ले लूँ तो तब यह संभल जाएगी मुझे नीन की सब जरूरत है लेकिन सोने का वक्त कहां था हवाई जहाज बहुत जल बलकि कोई दम में स्ट्रडम के एपोद पर उताइने वाला था टेशी ने चाकू उठाकर कैरिक के रसों पर चला दिया एक पना, तलवार और काम हो जाएगा इन लोगों ने टेशी से कहा था इसके जिस्म में जरा भी गुवत ना थी वो बामुश्कल चाकू मुठी में पकरे हुए थी नहीं इस आखी वक्त पर मुझे हम्मत नहीं हाई है इसमें अपने आपको दरासा दिया वो फिर रजनी और कप कपानी लगी और ये कप कपी ऐसी सक थी कि चाकू इसके हाथ से छुट गया ये सिंक कासी नहां पहुंसे का इसे सुचा वो लोग मुझे पकर लेंगे और फिर मुझे जेल भीज़ देंगे और वो रज़से दोनों हाथों से मस्बूत पकरेंगी वो दुकोई तैसला नहां कर सकती थी इसका जीच चाह रहा था कि वो वापस अपने कैरिस में घुच जाए और बेपकरी और अपने नास से सुचा इस वक्त तक बेदार ना हो जब तक कि सारा ही मौमला खत्म नहीं हो जाता इसके दिमाग में की गर्ष शिद्दा ते क्यार कर गई थी ट्रेसी ने बड़ी कुश्यों के बाद चंबिस की और छुख करकर चाकू उठा लिया और अब वो कैरिस के मौते रसे काट रही थी आखिकार वो कट गए ट्रेसी ने क्रम्श हटा कर कैरिस के अंदर ज्ञाप कर देखा अंदर अंधेरा था ट्रेसी कुछ दिखाई ना दे रहा था रफटन इसे याद आया कि इसमें फ्रेश लाइड निकाल ली और एंग इसी वक्त इसमें अपनी कमस्पों पर हुआ सब दबाव महसूस किया हवाई जहाज रेंड करने किने नीचे उता रहा था जेखी ने सूचा आप मुझे जल्दी करनी चाहिए लेकिन इसका जिसम हुक्म अदवाली था मुझे से बुद बन गई थी जल्दी करो इसके दिमाग में जिसम को खुक्म दिया चलो चलो और इसमें फ्लेश लाइड की रोशनी पैरिट के अंदर डाली वो बड़े-बड़े लिफाफों, पैकटों और छोटे-छोटे बक्सों से भरा हुआ था और सब के उपर सब रंग के दो बॉक्स थी जिन पर सुर्क पीते बंदे हुए थे दो बॉक्स लेकिन मुझे से तो कहा गया था कि एक है किसी ने आखे मिलाई पैने कई दफ़ा खोल बंद किया और दोनों बॉक्स एक दुस्रे में मद्दुन थे हाँ, अब एक बॉक्स था और ना सिर्फ इस बॉक्स के गिर्ट बलकि हर चीज़ के गिर्ट मनुहारला नजर आ रहा था इसने हाँ पढ़ाकर वो बॉक्स उठा लिया और जेप से दुस्रा नख्ली बॉक्स निकाल लिया वो दोनों बॉक्स हाथ में इख लिये खरी थी इसका मौदा उलच सा गया था मच्छी स्टक थी इस पर कापू पानी के रिए इसमें अपनी आखें भीच ली ये दौरा गुजर गया और अब वो नख्ली बॉक्स केरिक में पहले बॉक्स की जगर पर रखने लगी थी के ठटक गई वो भूल कही थी के अख्ली बॉक्स कौन सा था और नख्ली कौन सा था इसने बॉक्सों की तरफ गौर से दिखा दोनों एक जिसे थे इन पर से शोर मूफ परक्तना था अख्ली कौर सा था वो जो इसके दाएं हाथ में था या जो इसके बाएं हाथ में था हवाई जहात आगे और और भी ज़्यादा छुप गया था वो तनी के करीब था जैसे बस अब लैंग कहनी ही वाला था इसे फॉरण सा ऐसा करना था इसने इस बॉक्स केरिट में रख दिया और दिर्वी दिल में दूआ माँगी कि इसने वसी बॉक्स रכा हो जिसे रखना चाहिए था यानी नकली और वो केरिट के करीब से हच गई वो अपनी कमर पर भंदा हुआ रस्ता कोनी की कुश कर रही थी इस रस्ते का कुछ करना है मुझे लेकिन क्या इसके दिमाग में मची एक घुन गरच इसे सोचने ना दे रही थी और इसे याद आया रस्ता काट कर अपनी जीब में रख लेना और इसकी जगा नया रस्ता बांदेना कोई गल्दी ना करना और वहां कोई ऐसी चीज ना चोना जिससे इन लोगों कुश शक हो जाए वहाँ पैरिस में शेहर की सेर कराने वाली कश्टी में बैखे वह दोग इस चूरी की तद्बीर कर रहे थे तो इस वक्त ये काम किस सदर असान मालूम हुआ था लेकिन अप किस सदर मुश्किल बलके नामंकिन था जिसी के बदन में अब स्दरा बराबर थी ताकत बाकी ना रही थी संतरियों को कटा हुआ रस्ता मिल जाएगा और फिर सारे सामान की तलाशी होगी और वो पकड़ी जाएगी इसके दिल की हेराईयों में सिट कोई चीखा था जैसे नहीं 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 वो बुरी कोशिशों से सालिम दसा कैरिक पर लपेटने लगी या पर या इसने अपने पैरों पर एक जटका महसूस किया हवाई जहाँ से जमीन को छू लिया था फिर दूसा जटका फिर तीस्ता जटका जिसी संभन ना सकी वो गिरी और इसका सर पॉलाही फर्ष से तकराया और वो भी होश हो गई हवाई जहाँ की रफ्तार अफ़र गई थी इसे टेख करके ट्रिमिनल की तरफ ले जाया जा रहा था जिसी हवाई जहाँ के फर्ष पर घर्टी बनी परी थी और इसके बाल इसके फिरे पर आ रहे थे जो मुद्दे की इस तरह सपेज हो रहा था और ये इंजिन की खामोशी थी जो जिसी को होश में ने आई हवाई जहाँ रुक गया था वो एकी ही कि सहारे उठी और फ्रे कोशिशों करके घुटनों के बल बैट गई बहुत खर्यों इसका सरबरी तरहां से चक्रा रहा था गेने से बचने के लिए इसने केरिफ का सहारा लिया नयरस्ता अपनी जुकर से ठीक से भांदा हुआ था किसी ने हीरों का बक्सा सीने से लगाया और अब वो डगमगाते कदमों से वापस अपने केरिफ की तरफ जा रही थी इसने बड़ वक्त तमाम अपना मुदर जुस्न खुले हुए क्रम्च में से अंदर डखे लिया अंदर पहुचते ही वो ड़ह गई वो हाप रही थी और तसीने में नहा रही थी बस बस वो काम कर लिया मैंने हाँ कर लिया लेकिन अभी इसे कुछ और भी करना था एक बहर ज़रूरी और एहम काम क्या क्या था वो हाँ रसा अपने केरिक्टर तहले की तरहां बांग देना टेप वहाँ ना थी और इसमें टेप निकालने के लिए पत्लून की ज्रेब में हार डाल दिया इसका तंस्प आवाज पे चल रहा था और ये आवाज इसके कान से भेरे किस पर रही थी इसे कुछ शक्ष सा हुआ कि वो आवाजे सुन रही थी इसने अपना सांस रोक लिया और गौश से सुनने लगी हाँ इसका वहम ना था वो लोग आ गए थे वो आपस में बाते कर रहे थे और हस रहे थे कोई दम में दर्वाजा खुल जाएगा और वो लोग समान उतारना शुरू करेंगे वो कटा हुआ रस्ता देखकर चौकी और धाकर कैरिक में देखेंगे और अंदर इसे तुपकी हुई बाएंगे इसे किसी तर्कीब से रस्ता पकड़े रखना है वो घुटनों के बल उठी तो कोई चीज की पैस से टकराई रस्ते का बंडर था जो हवाई जहाद के जोकों में इसकी जेप से गिर गया था इसे क्रम्ट उपर उठाया और हाथ बाहर निकाल कर कटे हुए रस्ते के दोनों सिरे तलाश करने लगी वो इसे मिल गए इसे दोनों सिरे चोड़ कर सामने पकर लिए और इन पर टेप लपरेटने की कोशिश करने लगी और अप्टो बढ़न अनारी पंच्प से रस्ते के कटे हुए सिरो पर टेप ले-पेट रही थी वो देखना तक शब्री मातेफर से पसीना बहंकर इसकी आँख्वमें आ रहा था इसकी आँख्वमें सोज़िश पैदा कर रहा था इसे अंधी कर रहा था जैसे इस्ते गड़े में से सकाफ खरीट कर चेरे में से पसी ना पोचा हां अब ठीठ है वो रसे को टेप कर चुकी थी इसने गम्छ वातिस कर दिया था इसे ठीप कर दिया था और अब इसे कुछ ना करना था सिवाए इंतजार के इसे अपना माथा छोर कर छू कर देखा वो पहले से भी ज़्यादा गरम था सही माइनों में फेक रहा था शुष्रे इसने एक मरतूर को हवाई चहाथ में दाखिल होते सुना केरेट टरकर हवाई चहाथ से बाहर ले जा रहा था जब उन्होंने चेशी का केरेट ब्रोक सारे एक स्टाई के ट्रक में दलवा दिया तो इस वक वो केरेट के अंदर बेहोश पड़ी हुई थी और खाली हवाई चहाथ के फर्श पर इसकाफ पड़ा हुआ गया जो जीत ने चेशी को तोफ़े में दिया था किसी ने क्रंच उठाया तो तेज जोशनी इसकी बन आँखों के जरीए दिमाथ में खुसकर आठिश बाजी के अनार की परहा चुगई किसी ने आइसा इसा खो ली आँखी जब गोदाम में खरी थी और सामने जीव खड़ा मस्कुरा रहा था मेदान माई डिया तुमने वो बोला किसी तुम कामाल की आरत हो रसे अजूबा रोज़कार हो लाओ हीरों का बाक्स और वो खाली अलहसन होकर देखती रही के जीव ने इसके पहलों में से बाक्स उठाकर अपने कब्से में कर लिया अचाको अब लेशन में मिलता हूँ तुमसे वो पलच कर चल दिया वो दो कदम चल कर दुग गया और दुबारा किसी की तरह खूंग गया किसी तुम्हारे सेरे पर तो छुपकलियां हमारे खेल रही है वो पिकरमंदी से बोला तबियत कैसी है तुम्हारे चिसी के वाज निकलना रही थी इसने बामुश्किल कहा जीए मैं लेकिन वो जासुका था और इसके बाद जो कुछ हुआ इसकी तफसिलात तो चिसी को यार ना थी अलबता कुछ जुन्दा जुन्दा ख्याल था कि गौदांट के अगदी हिस्से में इसके लिए दूश्का लिब्राफ तयार था और वो जब कपड़े बदल रही थी तो कोई औरत के रही थी अब सक्टेमार मालूम होती है आप कहीं मैं मैं डॉक्टर को बलवाओं नहीं कोई डॉक्टर नहीं प्रेशी ने सरगोशी में जबाब ती और इसे घंतर की हिदायत याद आई तुम एरपोर्ट पर वापिस जाओगी और वहाँ सुईस एयर कांटर पर जेनोवा के सुम्हारे हवाल जहाज का टिकेट तयार होगा जितनी जल मम्किन होगा एतने जल तुम इस्ट्रडम से निकल जाओगी वापिस को जब पुलीस को जब इस लूट का पता चलेगा तो वो फॉरण ही शहर की नाका बंदी कर देगी कोई गरबर ना होगी ताहम एहत्यास लावस नी हैं अगर कोई गरबर हो जाए तो तुम इस्ट्रडम से फरार ना हो सको तो ये पता है कि ये कुझी है इस्ट्रडम के एक महफूज घर की वो घर बिलकुल खाली है तुम वहाँ जाकर चुप जाना टैक्सी वो बरबर आई टैक्सी वारत सोच कोई बढ़ गई फिर शाने उस्ट्रा कर बोली अच्छी बात है मैं ले आती हूं टैक्सी तुम यहीं ठेरो टैक्सी उपर ये उपर उट्थी जा रही थी सूरच के बहुत करीब और सूरच था के बड़ी बेदाजी से से जुला रहा था तुम्हारी टैक्सी आ गई को और मुद्दा कह रहा था कास लोग परशान ना करें इसके हाल पर छोड़ दें से वो सो जाना चाहती थी जावर ने पुच्छा कहा जाना है मैडम मुजील स्विज एर काउंटर पर जरनों के लिए हमारा हवाई जहास का टिकेट त्यार होगा लेकिन वो अलील थी और हवाई जहास के सफर के काबिन ना थी चुनाच्छा वहाँ एरपोर्ट पर इसे रोख लिया गया जावर को बुलाया जाएगा इसे बहुत से सबलात पूछे जाएंगे इसे सिर्फ चंद मिल्टों की नीच चाहिए और फैस इसकी तब्यत संभर जाएगी जावर भी सबर हो रहा था कहां चलू और कोई जगा ना थी जहां वो जाती इसे जावर को मैं पूछ घर का पता बता दिया इंस्पेक्टर तर्गियान को विसकाफ दिया गया जो एर फ्रेंस के स्माल सामान ले जाने वाले हवाई जहास के फ़र्ष पर पड़ा मिला था इसकाफ के कोले पर नाम के तहले उस खुपसूती से घड़े हुए थे टी जबी इंस्पेक्टर तर्गियान एक सनाते के आलम में बहुत दे तक इन हुरूस को दिखता रहा और फिर इसने कहा दान्यार कॉपल को फोन करके लाई मुझे दो हॉलेंड के शमाली मगरिबी साहरत और वाक्या और कामर तस्वीर करसा खुपसूरत गाउंस यहां की जन्मत था और वो करीब बड़ दूर से वहां खीचे चले आ जाते थी लेकिन मश्टर के अलाके में एक गुशा ऐसा भी था जहां से आ यहां तो जाते ही ना थी यहां कभी कबार चले जाते थे के एल एम हावाज जहाज की स्चोर ड्रिस के साथ जीफ करीदा का एज करने यहां मजब जबान में छुटियां गुशानी यहां आया था और यहां के जबान के से ऐसी स्चोर ड्रिस में सिखाई थी वो इस मश्टर की आलाके में से बाख खुबी वाकिफ था जहां के मकीन अपने काम से काम लगते थी दूसरे के काम से तांग न अड़ाते थी वो आने जाने वालों और अजनगियों के मामले में इनका शौक तजस्सुर भी बिर्दार करना करता था चुनाचा जो पोश होने के लिए ये एक में सारी विफू सरीन माकाम था जीस इस कदर प्रशान हो गया था कि पहला खया तो इसे यही आया कि तेसी को बिला आखिर ता आखिर अस्पताल ले जाए लेकिन इसमें सब्क खतरा था और फिर इस्ट्रडिम में एक मिनट ठर्णा भी खतरनाक था चुनाचा वो टेसी को कंबल में लपेट कर बाहर उठा लिया है इसे लेकर कार में बैच गया और अर्कामें की तरफ लवाना हो गया और इसे पूरे सफर में यानि अर्कामें तक्रेसी बेहोश रही इसकी नबस बेहत कमजोड चल रही थी और सांस का भी कोई ठिकाना ना था अर्कामें पहुच का जीव में एक सराई में काम किया ये एक छोटी सी सराई थी और जब जीव चेसी को उपर ले जा रहा थो सराई का मालिक सवाल या नजरों से इसकी तरफ देख रहा था हम हानीमोन मनाने आ हैं जीव ने सराई के मालिक को मताला किया ये मेरी बीजी बेमार हो गई है सांस की तख्रीव है जरा तो डाक्टर बढ़ा दू जीव गड़ा गया जरूरत हुई तो आप से कहूँगा इसे जवाब दिया सबस्केले तो इसे ट्रेशी का बुखार कब गया था जीव ने से कमरे में पहुंचके ही दूसी जहादी पलंग पर लिटा लिया और इसकी कपरे उतारने लगा जिस पसीने में तर पर थी इसे इसे सहारा देखा बिठा दिया और इसका लिबास नीचे से उठाकर सर पर से उतार लिया कि जूते और फे पतनों जिसी का गदन सही माइनों में जल रहा था और जीव इसकी आंच महसूस कर रहा था जीव ने बड़ा तर लिया उठा लिया और इसे ठंडे पानी में दिबो कर और फिर ट्रेशी के जिशूर पर से पैर तक स्पॉंच करने लगा फिर इ इसके पलंग के करीब बैटकर इसकी बे पैटीब सांस की करकराहट सुनने लगा अगर सुबह तक इसकी तब्या ठीक ना हुई तो जीव ने सूचा फिर मुझे इस डॉक्टर बुलाना ही पढ़ेगा सुबह बिस्ते की चाजर का सीने से नम थी तेसी बतसूर बेहोश थी अलबता जीव को ऐसा मालूम हुआ कि इसका सांस अप नस्पतन तर्टीब से चल रहा था। जीव ना सहता था कि कम्री की स्काफाई करने वाली मुलास्मा जिसी को देखे। क्योंकि खौफ था कि बहुत से मश्कूप सवलाफ लोगों के दिलों में पैदा हो जाएंगे। बिस्ते की चादर औ कंबल वगरा तब्दील किये जिस तरह इसमें हस्पताल में नस्पो को करते रेखा था। यदि इस तरह कि मरीज को कोई तकलीफ ना हो फिर इसमें तेखी को कंबल उडा दिया। जिसमें दर्वासे पर परिशान मत कीशें कि सक्ती लगा दी और की तलास में चल पड़ा। उस प्रेंट एक थर्मा, मीटर, एक स्पंज और एक मालिश करने का अलकोहल लेकर वापस आया। इसी में आखें खोनी थी जिसमें इसका बुखार ना था। एक सुचार डिग्री था। इसमें धंडी अलकोहल इसके जिसम का पूरा स्पंज किया यहां तक कि बुखार कम हो गया। एक फंटे बाद फिर इसे बुखार चरहा। अब डॉक्टर को बुलाना जरूरी हो गया था। लेकिन मुश्किल यह थी कि डॉक्टर तो इसकी को अस्पताल डाखिर कराने का इस्वार करेगा। और अब तब सावलात पूछे जाएंगे और वो ना जानता था कि पुलीस इही तलास कर रही थी या नहीं अगर कर रही थी तो फिर इन दोनों को फिरासत में लिया जाएगा। नहीं खुद इसे कुछ करना चाहिए। इसने स्प्रेंगी चार्च टक्यां तोर कर इसका सफूफ बनाया। फिर सफूफ इसने टेशे के होटों के दर्मयान जर्टिया। और फिर चम्ची चम्ची पानी इसके मुह में तपकाया। यहां तके वो सफूफ व पानी हल्क से नीचे उतर गई। जीस ने एक बात फिर इसके जिसम को सपंज किया और फिर वो इसका जिसम तौली से खुश कर चुका था। इसने पान्स किसी में पर रख दिया और सुनने लगा। वो यकीन इसे ना किसकता था कि इसका सांफ चीज से चल रहा था कि नहीं। इसे तो सिर्फ एक बात का यकीन था कि यह बात बात धुरा रहा था यहां तक कि इसका वजीवा बन गई। तो मच्छी हो जाओगी। तो पलक तक ना जपकाई थी। शुनाचा इसका बदन तूट रहा था और इसे आखी जल रही थी। मैं बात में जी भर का मीन ले लूँगा। और इसमें आख से कहा। इस वक्त तो आराम देने के लिए घरी दो घरी की आखे बन कर लूँ। और इसे आखे बन की और सो गया। किसी मैं आखे खोल दी और सब की तरफ देखने लगी। देख तक इसकी नज़र धंडाई हुई महसूस हो रही थी और फिर रफ़ता रफ़ता ठीक हो गई। वो ना जाती थी कहां थी कई मिन्टों के बार इसकी हर्थ बेदारी हुई। इसका जो जो दर कर रहा था। यू किसी में इसे हाउं में डालकर अच्छी तरह कूटा और सकुछला हो। और से कुछ धुनला सा ख्याल था कि वो कोई बेहत तवील और ठका देने वाली सफ़र से वापस आई थी। इसे खौपनाफ आँखों से गयर मानूस कमने में चारों तरफ देखा और स्का दिल यक यक एक दो धकन दूल गया। किकी के करीब एक अराम कुर्शी पर जीव बेखबरी घीरी में सो रहा था। ये ना मुम्किन था। आखरी रखा इसमें जीव को देखा था और इसे हीरों का बॉक्स लेकर चला गया था। अब हो यहां क्या कह रहा था। और डूपते दिल और फ जीव को बॉक्स देख दिया था। धूते हीरों का बॉक्स जो इसे असली बॉक्स के बज़राए रखना था। और इसमें जीव की समझा था कि तेसी ने इसे धोका दिया था। चुनास्टा वो तेसी को इस महफूज घर से उठा कर इस जगा ले आया था। और ये पता नह देखते हूँ देखा तो इसके होतों पर रोहानी खुशी और इसमें नास की मस्करहाच आइस्ता आइस्ता पहल गई। तुम्हें वापिस आना मुबारक हो। इसके लहजे में ऐसा मुम्किन तरीन इत्मान इत्में नाम था कि तेसी उलज गई। मुझे वाक्षी अफसू मैंने तुम्हें गलत बॉक्स देदिया। क्या। मैंने दोनों बॉक्स कर्दमें कर दिये थे। वो कुछी से उसका ट्रीसी की करीब आया। और नर्म सिखा। नहीं ट्रीसी तुम्हें मुझे अस्नी की रिश दिये हुए थे। मैंने घंतर को भेज दिये। ट्रीसी ने व जब तुमने मुझे बॉक्स लिया है तो इस लख तुम मुड़े की तेहां मालूम हो रही थी। चिनास्या मैंने तैसा किया कि एरपोर्ट पर तुम्हारा इंज़ार करूँ और जब तुम हवाय जहास में सवार हो जाओ तो इसके बाद ही वहां से जाओगा। तुम ना आई लेकिन। और मैंने समझ किया कि तुम किसी मुसीबत में फज गई हूँ। मैं मैंगूद घर में पहुच रहा और तुम वही थी। लेकिन मैं ना चाहता था कि तुम वहां मर जाओ। और इसने खुश दिली से कहा तुम जानो इसे पुलीस के को सराव मिल जाता। तेशी परशानी से इसे दीख रही थी। जीफ हम सच सच कहना तुम मेरे पास वापिस क्यूं आए हो। और इसने सवाल का जवाब टाल कर कहा। दुखार नापनी का वक्त आ गया। अच्छा है। चन्द मिंतो बाद इसने टेशी को मताला किया। सौ से जरा ही ज्यादा है। बहुत अच्छी मरीज़ा हो तुम भई तिमादार को परशान नहीं करतें। शादाश। जीफ। मुझका भरोसा करो बेबी। वो बोला। भूख लगी है। बापतम स्टेशी ने अपने पेश में बहुत बड़ा घदा महसूश किया। मैं रही हूँ भूख से। वाह। तो मैं कुछ दे कराता हूँ। वो बड़ा से जर्ड़ा फंड़ा वापस आया। इसने टेशी को सहारा देखर उठाया और इसने अपने हाथ से खिलाने लगा। बहार एत्यात और शफकत से। और टेशी ने ठके हुए दिमाग से सूचा कि ये मेरी चिदमत यूही नहीं कर रहा। ये आदमी इतना बेगर्ष नहीं है। चुनाचा इसे यकीनन इसके कुछ इरादे हैं। ये कुछ आसे पहना चाता है। जब वो खाना खा रहे थे तो जीज ने कहा। मैं बजार गया था, मैंने वहां घंतर को फून किया था। पीरे से मिल गए हैं। और इसने तुम्हारे सिस्टे का रुपिया तुम्हारे स्विस बैंक अकाउंट में जमा करा दिया है। और फ्रे ट्रेसी अपने आपको ना रोट सकी और पूच बैठी। सारी रकम तुम ये क्यों न रखी। इसलिए ट्रेसी कि आप वक्त आ गया ह है कि हम आपस में खेल से ना खत्म कर दे। ठीक है ना। बेस तक ये भी इसकी आयारी थी लेकिन वो इसका दर ठकी हुई थी कि इस पर गौर ना कर सकती थी और अब इसकी तकर थी। ना। ठीक है वो बोली। अब अगर तुम अपने बजन के मुक्तरिस हुशू का ना बता तुम इस तरहां बहानी की तो बिचारे परशान हो जाएंगे। और तक टेसी को अपनी एहंगी भरंगी का एहसास हुआ और इसने चादर घसीद कर अपने बजन पर लपेड ली। और अब इसे कुछ धुनला धुनला यार आया कि जीस ने इसके कपड़े उतार दिये थे एहसे नहिलाया था। इसके तिमादारी करने के लिए जीस ने खुद अपनी अज़दादी को खट्रे में डाल दिया था। तेसे के खाते जीस ने बड़ा खट्दा मोल दिया था। आ खिर क्यों। तेसे को अपता के कीन ना आया था वो जीस को अच्छी तहां से समझ चु वो दिल में बोली जरा भी नहीं समझे और फिर सो गई इसी शाम जीफ नाइप गोनों गोचों और जेर जामों और लिबासों आज जूतों के इलावा मेकप का कुल सामान और बाल जंगने की बोतलों भर से भरे हुए दो शूटेश उठा ले आया वो तूट पेख और तूट ब्रश भी लाना भूल ना भूला वो अपने लिए भी कई जोरे लाया था और साथ ही इस दिन का अगबार इंटरनेशनल हेरो अर जूबियन भी लाया था अगबार के पहले ही सपेपाहिरों की जोरी की दास्तां शपी हुई थी पुलीस ने अंदाजा लगा लिया था कि हीरे चिस तहां उठाए गए थे लेकिन इसमें इसका स्काफ कोई स्काफ का जिकर ना था जो हवाई जहास में पड़ा मिला था जिस पटेशी हिंसी का नाम के पहले लफ्द जब यू कड़े हुए थे अगबारी रिपोस के मताबिक चोरों ने कोई सुराख न छोड़ा था जीफ ने कहा लो भाई अब हम अजाद हैं सिर्फ एक एहम काम बाकी रह गया है तुम्हें रूब रूबा से हट काइना पार्ट नमबर 20 यहां इस्तिताम पजीर होता है बकाया पार्ट नमबर 21 में समास परमाईए प्रूबा है